तो आज का आपका टॉपिक है preparation of aldehyde and ketone. आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि aldehyde कैसे बनता है और साथ ही साथ ketone कैसे बनता है। इन दोनों की मेथड ऑफ प्रिपरेशन हम देखेंगे। Organic chemistry ये आपको b pharmacy में है, जेईई मेंस, NEET और बीएससी सभी में ये कॉमन सिलेबस है preparation of aldehyde and ketone. और फिर इसी लेक्चर में हम देखने वाले हैं reaction of aldehyde and ketone. जो प्रिपरेशन हमने करी है, जो हमने aldehyde बनाया, ketone बनाया, अब इनकी रिएक्शन देखेंगे। मतलब ये जो aldehyde ketone हम बनाएंगे उसके बाद ये aldehyde और ketone कैसे रिएक्शन देंगे। तो सबसे पहले तो हम aldehyde बनाएंगे, उसके बाद हम बनाएंगे preparation of ketone, okay, ketones बनाएंगे। फिर हम देखेंगे aldehyde और ketone की रिएक्शन, कि ये aldehyde और ketone जो हमने बनाए ये रिएक्ट कैसे करते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं प्रिपरेशन ऑफ aldehyde से।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको notes डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप Telegram से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, WhatsApp group के बारे में। आप WhatsApp group फीचर से जुड़िए और वहां से आप notes को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो देखिए प्रिपरेशन ऑफ aldehyde में सबसे पहली रिएक्शन आपको दे रखी है हाइड्रेशन ऑफ एल्काइन। जो एल्काइन ग्रुप होता है उसको हाइड्रेशन करना है। एल्काइन ग्रुप से मेरा क्या मतलब है, सी ट्रिपल बॉन्ड सी, और हाइड्रेशन से मेरा क्या मतलब है, एच टू ओ के साथ रिएक्शन करानी। तो जो एल्काइन ग्रुप बनता है उसकी हाइड्रेशन करानी है। तो एल्काइन ग्रुप का मतलब होता है सी ट्रिपल बॉन्ड सी। तो जैसे हमने ले लिया इथाइन, मैथ एथ, दो कार्बन हो गए, इथाइन हो गया ये, ठीक है। तो इथाइन की रिएक्शन जब मैं पानी के साथ कराऊंगा in the presence of H2SO4 and HgSO4, मेरे साथ बोलो, in the presence of H2SO4 and HgSO4 it gives acid aldehyde. और यहाँ पे आप देख सकते हैं aldehyde बन चुका है, क्योंकि एसिड का मतलब कार्बन और यहाँ पीछे लग गया aldehyde. तो यहाँ पर हमने aldehyde बना लिया। और aldehyde हमने कैसे बनाया, सिंपल है, एल्काइन जो था उस एल्काइन में, एल्काइन जैसे इथाइन, ठीक है, एक एग्जांपल दे रखा है एल्काइन का इथाइन। तो हमने इथाइन में क्या करा, हाइड्रेशन करा। हाइड्रेशन का मतलब पानी जोड़ा, और किसकी प्रेजेंस में करा, H2SO4 HgSO4। तो हमें मिल गया aldehyde. किस फॉर्म में मिला, एसिड aldehyde के फॉर्म में मिला। Now second reaction is Rosenmund reaction. देखो रोजनमुंड रिएक्शन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं कि यहाँ पर मैंने इथाइन ही क्यों लिया, क्योंकि अगर यहाँ पर मैं कुछ और ले लेता, जैसे प्रोपाइन ले लेता, ब्यूटाइन ले लेता, तो इस रिएक्शन में ketone बनता।
क्योंकि यहाँ पर जब हम इथाइन लेंगे उसमें पानी डालेंगे तभी aldehyde बनेगा। अगर इथाइन की जगह कुछ और ले लेंगे जैसे प्रोपाइन, ब्यूटाइन, तो ketone बनेगा। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है all other alkyne give ketone in this reaction. सिर्फ और सिर्फ इथाइन ही aldehyde देता है, बाकी जितने भी एल्काइन है, एल्काइन का एग्जांपल मैंने इथाइन लिया और ये इथाइन इसलिए लिया क्योंकि यही aldehyde देता है, बाकी जितने भी एल्काइन ग्रुप है वो सारे ketone देते हैं। सेकंड रिएक्शन देखो, रोजनमुंड रिएक्शन। रोजनमुंड रिएक्शन में क्या करना है, एक एसिड क्लोराइड लेना है। ये एसिडिक क्लोराइड है, ये क्लोराइड है और ये एसिडिक है, और यहाँ पर बेंजीन ग्रुप लगी है, दैट्स वाई बेंजोइल क्लोराइड। क्या बोलेंगे हम इसे, बेंजोइल क्लोराइड। ओके, ये रहा बेंजोइल क्लोराइड। तो रोजनमुंड रिएक्शन में, रोजनमुंड रिडक्शन में हमें क्या लेना है, सबसे पहले बेंजोइल क्लोराइड, और इस बेंजोइल क्लोराइड की रिएक्शन करा देनी है H two P D B S O four के साथ। हाइड्रोजन, पी डी का मतलब पैलेडियम और बी एस ओ फोर का मतलब बेरियम सल्फेट। तो हमें सबसे पहले लेना है बेंजोइल क्लोराइड या फिर आप बोल लो एसिड क्लोराइड। इसको मैं और किस तरह से लिख सकता हूं, देखो R C double bond O C L, R का मतलब क्या हो गया, बेंजीन हो गया, ठीक है। तो जब हम रिएक्शन कराएंगे तो हमारे पास aldehyde ग्रुप आ जाएगा। aldehyde ग्रुप होता है C H O, this is the aldehyde group. तो बेंजीन के साथ aldehyde आया तो बेंजीन का बेंज और aldehyde का aldehyde, तो बेंज aldehyde बन गया। Third reaction is Stephen reaction. ये सब हम क्या पढ़ रहे हैं, aldehyde बनाना। देखो यहाँ पर भी एसिड aldehyde बना, aldehyde बन गया। यहाँ पे बेंजीन के साथ aldehyde बन गया, मतलब aldehyde बन गया। हमें aldehyde बनाना है कैसे भी करके। तो दो रिएक्शन तो देख ली, पहला तो हाइड्रेशन ऑफ एल्काइन, दूसरा रोजनमुंड रिडक्शन, तीसरा है स्टीफन रिएक्शन। स्टीफन रिएक्शन में क्या होता है, नाइट्राइल ग्रुप लेना है, उसमें S N C L two और एस सी एल डालना है। ऐसे बोलो R C N S N C L two S C L. पहले कार्टून नेटवर्क आता था, आपने देखा होगा कार्टून नेटवर्क। लो कार्टून नेटवर्क से सी एन, यहाँ पे सी एन आ गया, आर का मतलब एल्काइल ग्रुप होता है, तो R C N plus S N C L two plus S C L, ठीक है। यहाँ पे रिएक्शन कराई तो हमारे पास बना इमीन। क्या बना बच्चों, इमीन। और इमीन होता है R C H double bond N H. तो जिसको नहीं याद रखना है स्ट्रक्चर, आप सीधा लिख दो इमीन बनाए। तो सबसे पहले हमने R C N S N C L two S C L की रिएक्शन कराई। ये सारे रिएक्टेंट है जो एरो के इस साइड है। तो यहाँ पे हमने रिएक्शन कराई R C N S N C L two S C L की, तो बना इमीन। और इमीन को जब हमने फर्दर हाइड्रोलाइसिस किया तो हमारे पास मिल गया aldehyde. तो फाइनली हमें स्टीफन रिएक्शन में भी aldehyde मिल गया। तो third is Stephen reaction, second in Rosenmund and first is hydration of alkyne. Now fourth reaction is from ester. हम एस्टर से भी aldehyde बना सकते हैं। एस्टर का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना। R C double bond O O R dash, ये होता है एस्टर। आर डैश का मतलब है कि ये आर अलग है और ये आर अलग है। जैसे मान लो ये आर का मतलब हो गया सी एच थ्री, तो इस आर का मतलब हो गया सी टू एच फाइव, बिल्कुल अलग अलग है ये दोनों। और यहाँ पर क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ और एक ओ भी होता है, तो ये है एस्टर ग्रुप। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आप कंपेयर कीजिए, देखिए ध्यान से देखिएगा, ये जो है एक आर ग्रुप हो गया और ये जो है दूसरा आर ग्रुप हो गया, सी टू एच फाइव वाला ये एक आर ग्रुप हो गया और ये कार्बन की चेन एक आर ग्रुप हो गई, तो दो आर तो मिल गए, ये आर ये आर। देखिए ध्यान से, ये आर ग्रुप मान लू मैं, ये आर ग्रुप मान लू मैं, आर डैश मतलब, और यहाँ पे बचा क्या, ये सी डबल बॉन्ड ओ, जो कि मैंने बोला था कि सी डबल बॉन्ड ओ और बीच में ओ, तो ये एस्टर ग्रुप है। एस्टर ग्रुप कैसे होते हैं, R C double bond O O R dash, तो ये एस्टर ग्रुप होते हैं। अब यहाँ पे आर की जगह आपको C S two nine C S three दे रखा है, सी डबल बॉन्ड ओ दे रखा है, O C two H five दे रखा है, ठीक है। अब इस एस्टर की रिएक्शन हमने कराई डाइबोल एच से। डाइबोल एच जो होता है वो होता है डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम, और ये बहुत शानदार रिएजेंट होता है जिसकी प्रेजेंस में aldehyde बनता है। क्या बनता है बच्चों, aldehyde. तो आप देख सकते हैं सब कुछ सेम है यहाँ तक, ये सब कुछ सेम है, एज इट इज है, और यहाँ पर इसकी जगह हाइड्रोजन आ गया, तो हाइड्रोजन आ गया मतलब क्या हो गया, सी एच ओ, और aldehyde क्या होता है, सी एच ओ, तो बन गया aldehyde. तो एस्टर से भी हम aldehyde बना सकते हैं। Now next is, next method of preparation है एटार्ट रिएक्शन। इसका नाम क्या है इस रिएक्शन का, एटार्ट रिएक्शन। और एटार्ट रिएक्शन में भी क्या बनता है, aldehyde बनता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मेथड ऑफ प्रिपरेशन में सबसे पहला नाम दिया था हाइड्रेशन ऑफ एल्काइन, उसके बाद बोला आपको रोजनमुंड रिडक्शन, फिर तीसरा मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखा, उसमें देखा हमने स्टीफन रिएक्शन, फोर्थ हमने देखा एस्टर से हमने बनाया फ्रॉम एस्टर, फिफ्थ है एटार्ड रिएक्शन। आप सीधा से याद रख लो एटार्ड रिएक्शन। तो एटार्ड रिएक्शन में हमें क्या करना है, बेंजीन के साथ सी एच थ्री जोड़ना है, और जब भी बेंजीन के साथ सी एच थ्री होता है उसको हम बोलते हैं टोलिन। क्या बोलते हैं, टोलिन। तो बेंजीन के साथ सी एच थ्री होता है तो बोलते हैं टोलिन, और बेंजीन के साथ सी एच ओ होता है तो बोलते हैं बेंजल aldehyde, बेंजल्डिहाइड। तो देखो यहाँ पर ये बेंजीन है, ये aldehyde है, दैट्स वाई बेंजल्डिहाइड, और इसको क्या बोलेंगे हम, टोलिन। तो अब यहाँ पर हमें टोलिन से बेंजल्डिहाइड बनाना है, तो कैसे बनाएंगे सर, क्यों बनाना है, अरे हमें aldehyde बनाना है ना इसलिए, और ये aldehyde है तो हमें टोलिन से बनाना है, और इसी रिएक्शन का नाम है एटार्ड रिएक्शन। तो देखो सबसे पहले आप टोलिन ले लो, आपको पता होना चाहिए टोलिन का मतलब होता है बेंजीन के ऊपर सी एच थ्री। साथ में आपको लेना है क्रोमाइल क्लोराइड। क्या लेना है, क्रोमाइल क्लोराइड। तो सर ठीक है, सबसे पहले टोलिन ले लिया, उसकी रिएक्शन करा दी क्रोमाइल क्लोराइड के साथ in the presence of C S two. तो यहाँ पे बनेगा, देखो ध्यान से, सी एच का सी एच, अब यहाँ पे इसको कर दिया ब्रैकेट में O C R O S C L two. क्या लिखा है यहाँ पर? O C R O S C L two, ऐसे प्यार से बुलाना, O C R O S C L two, ऐसे प्यार से बुलाना, याद रखना, ठीक है। तो बेंजीन जिसके ऊपर सी एच थ्री है उसको हमने बोला टोलिन, टोलिन की रिएक्शन हमने कराई क्रोमाइल क्लोराइड के साथ in the presence of C S two, तो यहाँ पर बना benzene C H O C R O S C L two. और जैसे ही इसका मैंने हाइड्रोलाइसिस किया ये सारा ग्रुप कन्वर्ट हो गया aldehyde में। किसमें कन्वर्ट हो गया बच्चों? Aldehyde में। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, सिंपल सी रिएक्शन है। सबसे पहले आपको लेना है टोलिन, टोलिन की रिएक्शन करा दी क्रोमाइल क्लोराइड के साथ in the presence of C S two, बनेगा आपका कॉम्प्लेक्स, ठीक है। और इस कॉम्प्लेक्स में O C R O S C L two करना है। बाद में जब पानी डालोगे तो पानी के सामने तो कुछ भी नहीं चलता, सीधा ओ जुड़ेगा, C H O. Okay, next reaction is Gattermann Koch. और गटरमैन कॉक रिएक्शन में क्या होगा, ध्यान से देखना। सबसे पहले आपको बेंजीन लेनी है और बेंजीन की reaction C O S C L anhydrous F E C L three, कैसे कराओगे? C O S C L anhydrous F E C L three. सिर्फ आप रिएजेंट याद रखो, सीधा प्रोडक्ट बनाओ, क्योंकि आपके इसमें मैकेनिज्म नहीं है, है तो रिएक्शन भी सही से नहीं, पर पूछी जाती है इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखे छह तरीके जिससे हमने aldehyde बनाए। अब हम देखेंगे ketone कैसे बनाए। चलिए प्रिपरेशन ऑफ ketone, कीटोन्स देखते हैं। तो देखिए सबसे पहली मेथड ऑफ प्रिपरेशन आपको दे रखी है from acyl chloride. Acyl chloride से आपको बनाना है ketone. तो कैसे बनाओगे? सबसे पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लोगे। जो नहीं जानता वो सुन ले, Organic chemistry में कुछ भी बना देगा ये रिएजेंट, जिसका नाम है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, शॉर्ट में लिखते हैं जी आर, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होता क्या है? R M G X. X का मतलब सर ये वो जो गई थी, नहीं नहीं वो वाली नहीं है बेटा, वो तो चली गई। एक्स का मतलब होता है कोई भी हैलोजन मेंबर, ओके, जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो परेशान मत हो, जो जाना था वो तो गया, अब पढ़ाई कर लेते अपन। आर का मतलब कोई भी अल्काइल ग्रुप, एम जी का मतलब मैग्नीशियम, और एक्स का मतलब हाँ सर समझ गए, कोई भी हैलोजन ग्रुप। अब इसकी रिएक्शन मैंने कराई कैडमियम क्लोराइड के साथ, तो क्या बनेगा, ध्यान से सुनना, आर टू सी डी, क्या बनेगा, आर टू सी डी, और बचा क्या, एम जी एक्स, और यहाँ पे सी एल था, तो एम जी एक्स सी एल बचा, ठीक है। ठीक है सर, आपने बोला सबसे पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन कैडमियम क्लोराइड से करा दी, तो आपने कुछ इस तरह से समझाया, ये सी डी और ये आर और ये एम जी एक्स और ये सी एल, ये देखो, ठीक है। अब यहाँ से हमने क्या करना है, ये जो आर टू सी डी बना डाई एल्काइल कैडमियम, देखिए इसको हम डाई एल्काइल कैडमियम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि दो आर है, मतलब डाई, और ये एल्काइल ग्रुप है आर का मतलब, तो डाई एल्काइल और ये कैडमियम है, तो that's why it is called di alkyl cadmium. तो यहाँ पे हमने ये डाई एल्काइल कैडमियम को यूज लिया और एसिड क्लोराइड के साथ इसकी रिएक्शन करा दी। एसिड क्लोराइड का मतलब मैंने आपको ऊपर भी बताया था, R C double bond O C L. अब देखो आप यहाँ पे ये रहा acid chloride, R C double bond O C L, ठीक है, ये क्लोराइड है ना, तो यहाँ पे बेंजीन लग रहा है, that's why it is called benzoyl chloride. Okay, तो हमने एसिड क्लोराइड की रिएक्शन डाई अल्काइल कैडमियम से करा दी तो हमें मिल गया ketone. और ketone को लिखते कैसे हैं, R C double bond O R dash, ये होता है ketone, मतलब एक आर अलग है दूसरा आर अलग है और बीच में क्या है, C double bond O, this is ketone. तो यहाँ पर हमने सबसे पहले एसाइल क्लोराइड के साथ बनाया हमारा ketone. ये दो स्टेप में, पहली स्टेप ये हुई, फिर यहाँ से आर टू सी डी लिया, इधर डाला, एसिड क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराई, ketone बन गया। चलिए दूसरा है नाइट्राइल से। नाइट्राइल से ketone कैसे बनेगा, ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपको लेना है नाइट्राइल ग्रुप, और नाइट्राइल ग्रुप होता है सी ट्रिपल बॉन्ड एन। कौन सा ग्रुप होता है, C triple bond N group is nitrile group. अब यहाँ पे क्या होगा, नाइट्राइल ग्रुप की रिएक्शन हम कराएंगे C six H five M G B R. Sir ये तो दिखने में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की तरह लग रहा है, क्योंकि आपने बोला था ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होता है आर एम जी एक्स, ठीक है। तो आर की जगह आपने यहाँ पे लगा दिया बेंजीन और एक्स की जगह आपने लगा दिया हेलोजन का मेंबर ब्रोमीन और एम जी का एम जी। हाँ जी, तो यहाँ पर हमने क्या करा, नाइट्राइल की रिएक्शन हमने कराई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से in the presence of ether, तो हमारे पास बना कुछ इस तरह से। देखिए ये जो है ट्रिपल बॉन्ड टूटेगा और यहाँ पर M G B R attack करेगा, तो यहाँ पर बनेगा एन एम जी बी आर और ये सी सिक्स एच फाइव इसके साथ जुड़ जाएगा इसी कार्बन के साथ। तो देखिए एक तो बना एन एम जी बी आर और एक ये सी सिक्स एच फाइव जो है ऐसे ही जुड़ गया इस कार्बन के साथ, ठीक है। तो ये सिक्स सिक्स एच फाइव जुड़ गया और ये बना N, N M G B R. अब यहाँ पर हम फाइनली क्या करेंगे, हाइड्रोलाइसिस करेंगे और जैसे ही हाइड्रोलाइसिस करेंगे ketone बनेगा। ketone का मतलब मैंने आपको क्या बताया था, R C double bond O R dash, ये बोला था। तो देखो ये सी डबल बॉन्ड ओ है, हाँ सर सी डबल बॉन्ड हो गया। अब एक आर डैश है, आर डैश और आर मतलब ये दोनों एक दूसरे से अलग है, तो ये आर है और ये आर डैश, कुछ भी मान लो। तो यहाँ पे ये बन गया हमारा ketone, जिसका नाम है प्रोपियोफिनोन, क्योंकि ketone है तो फिनोन आ रहा है ना, ketone फिनोन। तो इस तरह से हमने बना दिया नाइट्राइल से। तो सबसे पहले हमने बनाया फ्रॉम एसाइल क्लोराइड, दूसरा हमने बनाया नाइट्राइल से, तीसरा है आपका फ्रॉम बेंजीन और सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन, जिसका नाम है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन। अब फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन में क्या करना है, सबसे पहले बेंजीन लेनी है, बेंजीन की रिएक्शन एसिड क्लोराइड से करानी है। This is again acid chloride R C double bond O C L in the presence of anhydrous A L C L three. तो यहां पर क्या होगा, सी डबल बॉन्ड ओ और ये आर ग्रुप जाके अटैच हो जाएगा और सी एल यहां से चला जाएगा। बस कुछ नहीं करना, इसमें सी एल हटा देना और जो भी बचा है ये इसको ऐड कर देना, हो गया।
सिंपल सा। और ये सबसे अच्छी मेथड है, अगर आपको एरोमेटिक ketone बनाने होते हैं तो आपके पास सबसे बेस्ट मेथड होती है Friedel Craft acylation reaction. So Friedel Craft acylation reaction is the good method for the preparation of aromatic ketone. Okay, तो यहाँ पे हमने ketone की मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखी। सबसे पहले aldehyde की मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखी, जिसमें हमने देखा by hydration of alkyne, Rosenmund reduction, Stephen from ester, Etard reaction, Gattermann Koch. उसके बाद फ्रॉम प्रिपरेशन ऑफ ketone हमने देखी, तो प्रिपरेशन ऑफ ketone सबसे पहला है from acyl chloride, from nitrile, from benzene या सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन, मतलब फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन, जिसमें बेंजीन की रिएक्शन एसिड क्लोराइड से कराई in the presence of anhydrous AlCl3, तो हमारे पास बना ketone. और ketone कैसे हुआ ये, क्योंकि ये आर है तो ये आर डैश है, दोनों एक दूसरे से अलग अलग है और बीच में सी डबल बॉन्ड ओ है। और ये जो रिएक्शन है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन, ये बेस्ट रिएक्शन है for the preparation of aromatic ketone. चलिए नेक्स्ट देखते हैं reaction of aldehyde and ketone. अभी तक तो हमने aldehyde और ketone बनाए थे, पर अब हम aldehyde और ketone को तोड़ेंगे। तो सबसे पहला यहाँ पर रिडक्शन जो आपको दे रखा है वो है रिडक्शन टू अल्कोहल। मतलब यहाँ पे क्या करना है, जो aldehyde ketone बनाया उसको ले लो। जैसे मैंने aldehyde बनाया या ketone बनाया, अब इसकी रिएक्शन करा के देखेंगे कि इस aldehyde और ketone से क्या बन रहा है। क्योंकि पहले तो हमने aldehyde ketone बनाया, सारी रिएक्शन में aldehyde या ketone बनाया। अब हम क्या कर रहे हैं, इसकी chemical reaction, मतलब aldehyde और ketone से क्या बन रहा है। तो aldehyde का जब मैं रिडक्शन कराऊंगा तो प्राइमरी अल्कोहल मिलता है, और जब मैं ketone का रिडक्शन कराऊंगा तो सेकेंडरी अल्कोहल मिलता है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूं, aldehyde give primary alcohol on reduction and जो ketone होता है वो देता है सेकेंडरी अल्कोहल। ध्यान रखना ये बात काफी इंपॉर्टेंट है। जब aldehyde का रिडक्शन होगा तो वो देगा प्राइमरी अल्कोहल, जब ketone का रिडक्शन होगा तो ये ketone का रिडक्शन होने पे मिलता है सेकेंडरी अल्कोहल। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है पी से प्राइमरी, क्योंकि पहले aldehyde है और ketone टूटेगा तो सेकेंडरी अल्कोहल। क्लियर है? और टूटेगा किसकी प्रेजेंस में, रिडक्शन किसकी प्रेजेंस में होगा, तो सबसे बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होता है LiAlH4. It is the best reducing agent. Okay, now second reaction is Clemmensen reduction. ये भी aldehyde और ketone को तोड़ने के काम आती है। अगर आपको रिएक्शन में आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आता है टू मार्क्स में, तो वो यहीं से आएगा, क्लेमेंसन और वुल्फ किश्नर, क्योंकि ये दोनों रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट है और ये आपके aldehyde एंड ketone का रिडक्शन करती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं क्लेमेंसन रिडक्शन। तो यहाँ पर आप डबल बॉन्ड ओ कर लीजिए, दिस इज ओ, क्योंकि आपको पता है सी डबल बॉन्ड ओ होता है। ठीक है, अब राइट साइड में अगर हाइड्रोजन है तो aldehyde हो गया और आर आर डैश है तो ketone हो गया। जैसे आप सभी को पता है ना कि aldehyde क्या होता है, सी एच ओ ग्रुप। अब सी एच ओ को मैं और क्या लिख सकता हूँ, C double bond O H, क्योंकि ये ऑक्सीजन कार्बन के साथ आ गया और हाइड्रोजन का हाइड्रोजन है, ये देखिए। तो यहाँ पे आप ओ कर लीजिएगा, this is O. Okay, C double bond O H, so this is O.
तो क्लीमनसन रिडक्शन में क्या होता है, जैसे ही मैंने कोई भी aldehyde लिया, सपोज यहाँ पे aldehyde लिया, इसका रिडक्शन कराया in the presence of Z N H G S C L, तो यहाँ पर बनेगा एल्केन और पानी। तो जैसे ही मैं aldehyde का रिएक्शन कराऊंगा, aldehyde की रिडक्शन कराऊंगा, तो वहां पे हमारे पास बनता है एल्केन और पानी, और ये रिएक्शन का नाम है Clemmensen reduction. Now next is Wolff Kishner and it is very very important reaction. Wolff Kishner में क्या होता है, जो भी aldehyde या ketone है, अब देखो मैंने यहाँ पे ये स्पेसिफाई नहीं किया कि aldehyde है या ketone, क्योंकि मैंने सिर्फ सी डबल बॉन्ड ओ लगा के छोड़ दिया। अगर मैं आर और आर डैश लगाऊं तो ये ketone हो जाएगा, और अगर मैं यहाँ पर हाइड्रोजन लगा दूं तो ये aldehyde हो जाएगा। तो aldehyde या ketone कुछ भी, यहाँ पर इसका मतलब है, यहाँ पर छोड़ने का मतलब है या तो ये aldehyde हो सकता है या ये ketone हो सकता है। तो जैसे ही मैं aldehyde और ketone की रिएक्शन कराऊंगा in the presence of N two H four, N two H four का मतलब होता है हाइड्रोजन। अब आप बोलोगे सर यहाँ तो N S two N S two लिखा है, अरे तो इनको जोड़ के देखो, एन टू एच फोर, दो नाइट्रोजन मतलब एन टू, दो दो हाइड्रोजन मतलब चार हाइड्रोजन, तो एन टू एच फोर। तो जब भी मैं aldehyde और ketone की रिएक्शन कराऊंगा in the presence of N two H four, तो यहाँ से निकलेगा पानी, और पानी निकलने के बाद यहाँ पर जुड़ेगा एक एन एच टू, एक एन एच टू का ग्रुप जुड़ जाएगा, ठीक है। फिर इस एन एच टू की रिएक्शन में के ओ एच और इथाइलिन ग्लाइकोल की प्रेजेंस में कराऊंगा तो फाइनली मुझे मिलेगा सी एच टू और साथ में नाइट्रोजन। तो यहाँ पर जो aldehyde है या ketone है वो सी एच टू में कन्वर्ट हो रहा है फाइनली। तो इसमें भी सी एच टू में ही हो रहा था, पर मेन डिफरेंस क्या है कि इस रिएक्शन में पानी निकलता है और इस रिएक्शन में नाइट्रोजन। तो सबसे पहले हमने देखा क्लीमनसन रिडक्शन, जहां पर aldehyde या ketone की रिएक्शन हमने Z N H G S C L से कराई तो एल्केन और पानी मिला, दिस इज एल्केन। फिर हमने वुल्फ किश्नर रिडक्शन कराया, aldehyde और ketone की reaction N two H four, N two H four को हम कहते हैं हाइड्राजीन, इसकी प्रेजेंस में रिएक्शन कराई तो यहाँ पे बना C double bond N S two. फिर मैंने इसकी के ओ एच इथाइलिन ग्लाइकोल से हीट कराई तो के ओ एच इथाइलिन ग्लाइकोल से हीट कराने पर यहाँ पर बनता है सी एच टू और एन टू। तो फर्क सिर्फ इतना सा है, एक तो रिएजेंट चेंज है, Z N H G S C L Clemmensen में मिलते हैं और वुल्फ किश्नर में N two H four K O H ethylene glycol की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमने देखा सबसे पहले रिडक्शन टू अल्कोहल, अल्कोहल बनाया, aldehyde give primary alcohol on reduction, ketone give secondary alcohol on reduction. फिर क्लेमेंसन रिडक्शन देखा, वुल्फ किश्नर रिडक्शन देखा। अब देखिए यहाँ पर आपको लिखा हुआ है नेक्स्ट पॉइंट में कि aldehyde जो है इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है। जैसे मान लो aldehyde होता है सी एच ओ, और ऑक्सीडाइज होने का मतलब है कि इसमें ऑक्सीजन जुड़ा, तो जैसे ही सी एच ओ में ऑक्सीजन जुड़ेगा बनेगा सी डबल ओ एच, मतलब ये जो aldehyde ग्रुप था ऑक्सीजन जुड़ने पर ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप में बदल गया। तो aldehyde जो है इजिली कार्बोक्सिलिक में बदल जाता है। तो ये aldehyde है, ये ऑक्सीजन है, और ये क्या बना, carboxylic, carboxylic oic group, carboxylic group. Okay, तो aldehyde are easily oxidize into carboxylic. पर वहीं अगर मैं ketone की बात करूं, ketone क्या होता है, C double bond O R R dash. तो अगर मैं ketone की रिएक्शन कराऊं, ketone का ऑक्सीडेशन कराऊं, तो ketone का ऑक्सीडेशन बहुत ही मुश्किल होता है, विगरस कंडीशन पे होता है। तो ध्यान रखना, aldehyde जो है वो इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है, पर ketone जो है बहुत ही विगरस कंडीशन पे ऑक्साइड होता बनाता है। तो देखो मैंने आपके लिए थ्योरी में लिख भी दिया है कि जो aldehyde होता है वो इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड में, और जो ketone होता है वो विगरस कंडीशन, विगरस कंडीशन मतलब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ाने पे, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करने पे, तब जाके वो ऑक्सीडाइज होगा। तो aldehyde तो आराम से पट जाएगा, पर ketone को पटाने में बड़े मुश्किल है। चलिए नेक्स्ट देखिए टॉलेंस टेस्ट। टॉलेंस टेस्ट जो होता है वो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में होता है। ठीक है सर, यहाँ तक क्लियर हो गया कि जो टोलेंस टेस्ट होता है वो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में होता है। साथ ही साथ ये जो टोलेंस टेस्ट की रिएक्शन होती है ये अल्कलाइन मीडियम में होती है, मतलब बेसिक मीडियम में होती है। तो सबसे पहले हमने लिया aldehyde, क्योंकि हम रिएक्शन किसकी करवा रहे हैं, aldehyde और ketone की, तो मैंने चलो aldehyde ले लिया। जैसे ही मैंने aldehyde लिया, यहाँ पर मैंने लिया टोलेंस रिएजेंट, टोलेंस टेस्ट या फिर आप बोल लो टोलेंस रिएक्शन का रिएजेंट होता है टोलेंस रिएजेंट, वो होता है A G N S three का whole twice. Okay, in the presence of ammoniacal silver nitrate ये कन्वर्ट होता है आर सी डबल ओ नेगेटिव में, आर सी एच ओ से आर सी डबल ओ नेगेटिव बनता है, और यहाँ पर सिल्वर का डिपोजिशन होता है। दैट्स वाई हम यहाँ पे कहते हैं कि सिल्वर मिरर फॉर्म हुआ है। क्या बोलते हैं, सिल्वर मिरर फॉर्म हुआ है। तो यह है टोलेंस टेस्ट। चलिए नेक्स्ट है आपकी फेलिंग टेस्ट। फेलिंग टेस्ट में अगेन आपको aldehyde लेना है, क्योंकि एरोमेटिक aldehyde जो है इस टेस्ट को नहीं देते, तो मैंने एक नॉर्मल aldehyde लिया है। नॉर्मल aldehyde मतलब C H three C H O. Aromatic नहीं लिया, एरोमेटिक का मतलब होता है बेंजीन रिंग के साथ वाला, वो नहीं ले सकते हम, क्योंकि फेलिंग टेस्ट जो है नॉर्मल aldehyde देता है। तो नॉर्मल aldehyde लिया, उसकी रिएक्शन कराई कॉपर से, ओ एच माइनस से, तो हमारे पास बना कॉपर जो डार्क ब्लू कलर का था, अब वो रेड ब्राउन पीपीटी में कन्वर्ट हो गया। तो यहाँ पर हमने aldehyde की रिएक्शन कराई है, आर सी डब्ल्यू नेगेटिव बनाया है, कॉपर जो डार्क ब्लू कलर का था वो रेड ब्राउन पीपीटी में कन्वर्ट हो गया। तो ये था फेलिंग टेस्ट। तो हमने देखा Fehling test, Tollens test, Wolff Kishner reduction, Clemmensen reduction, reduction to alcohol. तो ये थी सारी reaction of aldehyde and ketone.
उससे पहले हमने देखा यहाँ पर Friedel Craft acylation reaction, nitrile से हमने ketone बनाया, एसाइल क्लोराइड से हमने ketone बनाया। और फिर जो aldehyde था उसमें हमने देखा था hydration of alkyne, Rosenmund reduction, Stephen reaction, ester से बनाया, इटार्ड रिएक्शन से बनाया, गटरमैन कॉक्स से बनाया। तो ये था आज का आपका lecture preparation of aldehyde ketone and reaction of aldehyde and ketone. तो आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको इसके notes के रिक्वायरमेंट है तो आप व्हाट्सअप से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सअप से कैसे जुड़ना है मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बता रखा है। TELEGRAM से जरूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि TELEGRAM पे आपको सारे अपडेट मिलते हैं और आपको काफी ज्यादा नॉलेज भी मिलेगी TELEGRAM पे in future. Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.